घर बेटे पैसे कमाने की टिप्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करें जिससे कि जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे आपको सबसे पहले जानकारी प्राप्त हो जाएगी आज कल हर मैला अच्छा दिखना चाहती है और अच्छा दिखने के लिए कौस्मेटिक आइटम की जरूरत पढ़ती है दोस्तों ये समय साधी समारो का है तो आप कौस्मेटिक आइटम की दुकान खोलने का बिजनेस शुरूग कर सकते हैं ये बिजनेस हमीशा चलने वाला बि तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि आकिर कॉस्मेटिक आइटम के इस बिजनिस वीडियो में हम आपको क्या क्या कबर करेंगे पहले नमबर पर हम आपको बताएंगे कॉस्मेटिक आइटम क्या है और अंद में हम आपको बताएंगे दोस्तों साथ से आप ऐसी टिप्स जो आपको कॉस्मेटिक आइटम के बिजनिस में सफल कर देगी तो बिना किसी देरी के हम सुरू करते हैं सुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप डेली सुबह 8 बजे ऐसी बिजनिस की वीडियो पाना चाहते हैं तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है उसे प्रेस कर दें उसके पास बेल आइकन उसे दबा दें जिससे की हर रोज हम सुबह 8 बजे वीडियो अपलोड करते हैं वो आपको मिल जाएगी तो पहले नमर पर बात कर लेतें कॉस्मेटिक आइटम क्या है दोस्तों जैसे आपने नाम सुना होगा क्रीम है पाउडर है जूड़ा है बिंदी है पिन वगेरा है ये सबी सामान जो की आज के समय हर एक महिला की जरूरत है कॉस्मेटिक आइटम के अंतरगत आते हैं तो इनके से आप अन्रजर लगा सकते हैं कि ये सामान हर एक महिला की जरूरत है और जरूर जरूर वो ये सामान खरीदती है दूसरे नमर पर बात कर लेते हैं दोस्तों कि आखिर ये कॉस्मेटिक आइटम बिजनेस वाला आप कहां से करीदें दोस्तों मैं तो आपको एकी जगे बताऊगा जहां से यह business जो सामान है cosmetic item जो बहुती अच्छी rate पर बहुती सस्ता मिलता है वो है चानली चौक और दिल्ली के market दिल्ली के जितने भी market हैं गांधी बाजार हैं वहां से आप आसाने के साथ यह सामान बहुती कम rate में आपको मिल जाएगा वहां पर जाकर और अधिक जानकारी आप ले सकते हैं दूसरा दोस्तों आपके राजबे जहां पर भी wholesale market है आप वहां से भी यह सामान ले सकते हैं दोस्तों एक बार मैं दिल्ली गया था वहां पर अगर बिंदी की बात करें तो बिंदी का जो एक पत्ता रहता वो यहां पर 5 रुपे का मिलता है वहीं अगर आप wholesale से लाते हैं तो वह 50 पैसे का मिलता है तो इससे अंदाचा लगा सकते हैं कि आखर इस business में कितना मुनाफ़ा हो सकता है बात कर लेते हैं दोस्तों कि कॉस्मेटिक आइटम की दुकान खोलने के लिए आपको जरूरी इंतिजाम क्या क्या करने दूसे नमर पर आपके दुकान को अच्छा दिखने के लिए आपको दुकान की furniture कराना होगा टेवल चेर रखना होगा साथ में उसमें अच्छे तरीके से glasses लगाना होगा जिसमें आपको अच्छे तरीके से दुकान की marketing हो जाएगी तीसे नमर पर आपको जरूरत आपको लिए सकते हैं यह फिर आपके पास एक से दो लाक रूपे हैं तो आप इस business को सुरू कर सकते हैं बात कर लेते हैं दोस्तों हमने आपको बता दिया क्या क्या इंटजाम आभे इंटजाम को खर्च करने के लिए कितनी लागत आएगी तो 2-4 लाक रूपे में आप ये बिजनिस को शुरू कर सकते हैं बात कर लेते हैं कमाई की तो दोस्तों अगर इस बिजनिस की बात करें तो 10 से 50 प्रतिसत तक का मुनाफ़ा होता है ये सीधा सा फंडा ये है कि अगर 100 रुपे का आप आइटम बैचते हैं तो 10 रुपे से 50 रुपे तक का मुनाफ़ा हर एक यहां पर आप उसे 5-6 रुपे में आसानी के साथ पेंच सकते हैं इस तरीके से दोस्तों कॉस्मेटिक आईटेम में बहुत अच्छा बिजनेस है और इस बिजनेस आप आसानी के साथ एक लाग का अगर सामान बेहते हैं तो 10-20,000 या 30,000 तक का मुनाफ़ा कमा सकते हैं बात कर लेते हैं दोस्तों अगर आप इस बिजनेस को सुरू करना चाहते हैं तो आपको क्या-क्या टिप्स आप रखना चाहिए तो पहले नमबर पर आपको दोस्तों डिमांड बाले प्रोडक्ट ही रखने चाहिए जो डिमांड में ज्यादा रहते हैं अगर आपके मार्केट में बिंदियों की डिमांड है तो बिंदी रखिए जूडा की डिमांड है तो जूडा रखिए पाउडर की डिमांड है तो पाउडर रखिए इसके अलावा दोस्तों आप जो भी कॉस्मेटिक आइटम सामान रखना चाहते हैं उसके पूरी जानकारी प्राप्त करें उसके बाद ही इस बिजनिस को सुरू करें अच्छे से प्लानिंग रखें दोस्तों पैसा कितना लगेगा मार्केट किस तरीके का है आप जो सप्लायर आप जहां से सामान ले रहे हैं वो सप्लायर करता है या नहीं करता है समय पर इसके अलावा दोस्तों आपको ग्रहाकों से अच्छा बहवार रखना चाहिए एक ग्रहाक अगर एक बार आजाए तो आप उससे इतना अच्छा बहवार कीजिए कि बार बार आपकी दुकान पर ही आए महिला करमचारी रखेंगे तो आपका इस बिजनेस में जल्दी सफल हो जाएंगे क्योंकि महिला आएं आपके दुकान पर जादा आएंगी इसके अलावा दोस्तों आप जो भी सामान बेंचे शुरू में आप उनका कम दाम रख सकते हैं पास के दुकानों से अगर कम दाम रखेंगे तो आपके घ्राग जरूर आएंगे सभी की कानूनी प्रिक्रिया पूरे कर लें कई जगे नगरपाली काओं के दुकान के लिए लाइसेंस लगते हैं जीएस्टी वगरा भी लगता है तो जितनी भी कानूनी प्रिक्रिया है वो पूरी आप इस बिजनेस में शुरू कर लें जिससे की आपको आगे परिशानी नहीं होगी जो भी सामान लाए दोस्तों क्वालिटी पर आपको ध्यान देना होगा अगर क् सफल हो जाएंगे आपके बिजनेस जो भी स्टार्ट कर रहे हैं उसकी मार्केटिंग अच्छे से करें और दोस्तों कई सामान ऐसे होते हैं जो एकस्पायर हो जाते हैं तो उनका भी आपको ध्यान रखना चाहिए तो इस तरीके से दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको ब कर सकते हैं सप्लाइर के वारे में अगर और अधिक जानकारी आपको चाहिए तो मेरा मोवाल नमर है वाट्साइप करें मैं रिप्लाइ करूंगा इस बिजनिस वीडियो को पूरा अंतक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद कल एक फिरिक नए बिजनिस वीडियो के स झाल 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 झाल